अस्सलामुअलैकुम, welcome back to our channel Roja stitching and Hasnain blog. तो आज हम ये वन साइड नेक डिज़ाइन देखेंगे जो बहुत ही आसान तरीके से आपको सिखाया गया है। तो पहले हम ड्रेस की कटिंग कर कर लेंगे, ड्रेस और अस्तर की, और यहाँ पर गला लेंगे तीन इंच और ऊंचाई लेंगे छः इंच और इस तरह से हम स्क्वायर इसको ड्रॉ कर कर लेंगे। दूसरे तरफ भी इसकी मार्किंग कर कर लेंगे सेम इसी तरह से। देखिए छापा यहाँ पर पड़ गया है, तो इसको अभी इस तरह से हम लाइन ड्रॉ कर कर लेंगे और इसमें वन साइड गला ड्रॉ करेंगे। देखिए इस तरह से अभी एक एक इंच बाहर से और एक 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 मार्किंग कर कर लेंगे इसके हम। देखिए इस तरह से हमें मार्किंग कर कर ये कटिंग कर कर लेना है। तो इसको कट कर कर लेंगे। अब कट कर कर लेने के बाद अंदर का गला भी कट कर कर लेंगे। ये वन साइड गला है। इस तरह से कटिंग हो चुकी है, तो इसको प्रेस कर कर लेंगे। अब इसके साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल लेंगे और इसको स्टिच करेंगे। साइड में इस तरह से फोल्ड कर कर इसको सी कर लेना है। अब बराबर इसका सेंटर निकाल कर लेंगे एक्स्ट्रा कपड़ा निकालने के बाद। देखिए इस तरह से सेंटर निकाल कर लेंगे इसका हम। अब साइड से ड्रेस को स्टिच कर कर लेंगे हम बराबर से। देखिए इस तरह से अस्तर और कपड़े को हम यहाँ पर जोड़ रहे हैं, तो नीचे तलक पूरा इसको स्टिच कर कर लेंगे। दोनों साइड से स्टिच कर कर लेना है हमें पहले। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको कटिंग कर कर लेंगे। देखिए इस तरह से। अब सभी एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ पर हम निकाल कर लेंगे। इस तरह से कटिंग करने के बाद फिर इसके बाद हम गला लगाएंगे। गला हमें बराबर सेंटर में रख कर लेना है। अब पहले सेंटर में जोड़ कर लेंगे इसको, सेंटर से जोड़कर फिर कैनवस के बाजू से नेक जोड़ कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमें गला सी कर लेना है।
वन साइड गला सी कर लेने के बाद इसको कटिंग कर कर लेंगे, पाव पाव इंच एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़कर, और फिर इसको कट मार कर लेंगे बराबर से और फिर इसको सीधा कर कर लेंगे। देखिए इस तरह से सीधा कर कर प्रेस टिप मार कर लेनी है हमें। तो प्रेस टिप मारने के बाद ये गला कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए तो अब ये गले के नीचे हम एक कैनवस रखेंगे। कैनवस रखकर इस, इस गले की मार्किंग कर कर लेंगे वापस से। वन साइड में हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखना है कैनवस और दूसरे साइड में कम, जहाँ पर हमें डिज़ाइन करना है राउंड वाली शेप में, वहाँ पर हम एक्स्ट्रा कैनवस रख कर लेंगे और एक एक इंच पर इस तरह से मार्किंग कर कर लेंगे। देखिए इस तरह से मार्किंग कर कर लेना है और ये राउंड शेप हमें कटिंग कर कर लेना है। अब अभी इसको भी हमने थोड़ा सा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा यहाँ पर छोड़ा है।
मैं हूँ प्रभु।
अब यहाँ पर चौकन चौकन लेंगे दो अपोजिट कलर के, यानी जो ड्रेस का कपड़ा है वो और अपोजिट कलर का, यानी अगर आपकी शलवार अपोजिट कलर की रही तो वो कपड़ा यहाँ पर यूज़ करेंगे हम। देखिए इस तरह से एक के बाद एक ट्रायंगल रखते हुए जाना है। ये पूरे शेप के ऊपर हम ट्रायंगल इसी तरह एक के बाद एक रखते हुए जाएंगे, यानी दो कलर का कॉम्बिनेशन हम यहाँ पर कर कर लेंगे। इसमें हमने पाव पाव इंच का ही गैप रखा है, ज़्यादा गैप नहीं रखा है इसमें। देखिए बराबर से राउंड में हमें रख कर लेना है एक के बाद एक। बराबर राउंड शेप हमारा गले का सेम आना चाहिए, इसमें कोई भी शेप चेंज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम गले के ऊपर इसको रखकर स्टिच करने वाले हैं, तो बराबर ये राउंड में ही बैठना चाहिए वन साइड में।
तो थोड़ा सा एडजस्टमेंट करते हुए करते जाएंगे हम ये। ऊपर की ओर थोड़ा सा कम और नीचे की ओर थोड़ा सा ज़्यादा, इस तरह से हम क्रॉस में थोड़ा थोड़ा सा रखकर इसको बराबर से लगा कर लेंगे। देखिए पूरे नेक पर हमने लगा कर लिया है वन साइड नेक में। सेम इसी तरह लगा कर लेना है आपको वन साइड पूरे नेक पर, एक के बाद एक ट्रायंगल। तो ये लगा कर लेने के बाद देखिए यहाँ पर अभी इसको एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है साइड का उसको कटिंग करने से पहले हम एक स्टिच कर कर लेंगे, सभी को एक साथ जोड़ कर लेंगे इस तरह से। जहाँ पर हमने एक मार्किंग कर कर ली थी वहाँ से हम ये टिप मार कर लेंगे। अब जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है हमारा उसको कटिंग कर कर लेंगे यहाँ से। दोनों साइड से कट करना है हमें, वन साइड से नहीं, दोनों साइड से इस तरह से कटिंग कर कर लेंगे। अभी ड्रेस का कपड़ा लेकर यहाँ पर क्रॉस में हमने इसको कटिंग कर कर लिया है। अभी इसको गोट टाइप में बिठा कर लेंगे। जिस तरह हम ब्लाउज़ को गोट बिठा लेते हैं गले को, उसी तरह डिज़ाइन के दोनों तरफ में ये गोट बना कर लेनी है। गोट बनाते समय ध्यान दें हमारी सिलाई एक लेवल में आनी चाहिए, नहीं तो गोट छोटी या बड़ी हो जाएगी। देखिए यहाँ से हमने एक्स्ट्रा कपड़ा काट लिया और बराबर एक लेवल में यहाँ पर गोट मार कर लेंगे। तो हमने जिस तरह यहाँ से नीचे से गोट मारी है उसी तरह से हम दूसरे साइड में भी गोट मार कर लेंगे। तो ये दोनों तरफ हमारी गोट मारकर ये वन साइड डिज़ाइन तैयार है। तो इसको बराबर इस तरह गले के साइड में रखकर इसको जोड़ कर लेंगे। दोनों साइड से हमें इसको जोड़ कर लेना है। पहले हम गले के तरफ से जोड़ कर लेंगे, फिर दूसरे साइड से जोड़ कर लेंगे। देखिए इस तरह से अब नीचे से आते हुए फिर ऊपर के ओर जाएंगे। तो इस तरह से हमने वन साइड गले का नेक बना लिया है यहाँ पर।
सीधी पट्टी लगा कर लेंगे। ये दूसरे तरफ है जहाँ पर हमारा डिज़ाइन ख़त्म हुआ है वन साइड का, वहाँ से हम इस तरह की खड़ी पट्टी लगा कर लेंगे। ये भी अपोजिट पट्टी यहाँ पर यूज़ करना है हमें, तभी ये डिज़ाइन उठकर दिखेगा। तो नीचे से इस तरह से फोल्ड कर कर लेंगे और दूसरे तरफ से भी ऊपर की ओर जाएंगे। तो जो भी आप पट्टी लगाएंगे उसके मैचिंग का ही यहाँ पर धागा इस्तेमाल करें ताकि डोरी के ऊपर हमारा सिलाई ना दिखे। देखिए इस तरह से ऊपर की ओर आना है हमें। तो ये डिज़ाइन तैयार है। हमने ये साढ़े बारह इंच की पट्टी लगाई है। तो सादे आपके घर में बटन होंगे तो बटन को इस तरह से हमने ड्रेस का कपड़ा यहाँ पर लगाकर इसको गले को थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए यूज़ किया है।
Wow!
तो ये गला पूरा हमारा तैयार है। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।